हलो फ्रेंड्स नमस्कार दोस्तों आपको बता दूँ कि आरियन खान केस में NCB ने एक बहुत बड़ा कदम उठाया है और NCB ने Ministry of External Affairs की मदद ली है ये पता लगाने के लिए कि आरियन खान का International Drug Trafficking के साथ कोई Link है की नहीं कोई Contact है की नहीं कोई Foreign Link है की नहीं ड्रक्स मामले को लेकर दोस्तों आपको बता दूँ कि NCB को कुछ WhatsApp चैर्स मिले थे आरियन खान के और इस WhatsApp चैर्स से ये प्रूफ हो रहा था कि आरियन खान के कुछ International Drug Trafficking के साथ Link है इसलिए आरियन खान के मोबाइल को NCB ने Forensic Department में भी भेजा है और वो पता लगा रही है कि इसमें कितनी सच्चाई है दोस्तों आपको बता दूँ कि NCB ने इन WhatsApp चैर्स को कोट के सामने भी प्रूदूस किया था और ये प्रूफ करने की कोशिस की थी कि ये सिर्फ Drug लेने की बात नहीं है सेवन करने की बात नहीं है कर्दंशन की बात नहीं है इसमें ड्रक्स के लेंदेन हुई है इसमें इंटरनेशनल ड्रक्ट्राफिकिंग भी इन्वाल्ड है इसलिए आरियन खान को अभी तक बेल नहीं मिल पाई है दोस्तों आपको बता दूँ कि ये एक बहुत बड़ा कदम है और Ministry of External Affairs पूरी अपनी कोशिस कर रही है इस बात को पता लगाने के लिए कि इसमें कोई इंटरनेशनल ट्रैफिकिंग इंटरनेशनल लिंक इन्वाल्ड है की नहीं तो दोस्तों बने रहेगा मेरी इस चैनल से जैसे जैसे और खबर आएंगी मैं आपको बताता रहूंगा मिलता हो अगले वीडिय की लिए।